नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि WhatsApp में नया गुरूप कैसे बनाएं? जिहां दोस्तों यह बहुत ही आसान तरीका है, बहुत सारे लोग जानते भी होंगे, बड़ जो नहीं जानता उनके लिए आज यह वीडियो है, तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने WhatsApp को ओपन कर लिजे, WhatsApp को ओपन करने के बाद, आप देख सकते हैं, आपका सारा चैट इस तरह से खुल कर आ गया, यहाँ पर उपर में three dots का option है, three dots का option पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद एक option आ रहा, new group, new group के option पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ से आपका सारा चैट पर जो भी नाम है, सारा contact list यहाँ पर आ चुका है, जिस किसी को भी आप इस group में add करना चाहते हैं, उसको यहाँ से add कर लिजे, जैसे हम करना चाहते हैं, आपको बताते हैं, एक, दूसरा नाम हम कर लेते हैं, दो, तीसरा है, यह तीन लोगों का नाम हम यहाँ पर add कर लिए हैं, अब दोस्तों, और भी लोगों को अगर आप करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं अपने group में, अब यहाँ पर आप नीचे में देख सकते हैं, कैरो का निसान है, इस पर click की करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं, कि तीन मेंबर आपके group में जोड़ चुके हैं, अब यहाँ पर पूछ रहा है group का नाम, तो आप group का नाम लिख दीजे कुछ, group का नाम लिख देते हैं, test, whatsapp, group, तो यह group का नाम हो गया, यहाँ से आप अपना DP भी लगा सकते हैं, भगल में आपको camera दिख रहा है, यहाँ से gallery से select कर सकते हैं, आप camera से तुरत खीच सकते हैं, तो यहाँ पर हम gallery से इसको लेख, कोई भी image आप यहाँ पर लगा सकते हैं, तो हम इसको ले लेते हैं, यह set हो गया, अब यहाँ से इसको हम fit done कर देंगे, तो दोस्तों इस तरह से इस तरह से आप अपने नय गूरूप को create कर सकते हैं, तो देख सकते हैं यहाँ पर आपका नय गूरूप बन चुका है, जितने लोगों को आपने add किया था, वो लोग यहाँ पर show कर रहा है, आपका dp यहाँ पर show कर रहा है, तो इस तरह से आप भी अपने whatsapp में नय चैनल को subscribe करें, धन्यवाद